गेम ओवर आ गए मेरे मोट का तमाशा देखने वेल तो दोस्तों कैसे हैं आप उमीद है ठीक ठाक हूँगे मैं हूँ आपका दोस्त आपका भाई आपते बाबुराओ गणपत्राओ आपते वैसे तो शादियों में बहुत से हसाने वाले पल केमरे में कैद हो जाते हैं लेकिन भाई भारती शादियों की तो बात ये लग है आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर से भारती शादियों में होने वाले कुछ फ़नी मोमेंट्स आपके लिए लाए हैं इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा लेकिन वीडियो में जाने से पहले अब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि आप वीडियो की भावनाओं में खो जाते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं तो इसलिए सब्सक्राइब करो इंपॉर्टन्ट है भाई दोस्तो इस पहली वीडियो को देखिए जहां पर दूले मिया बड़े इस्टाइल के साथ स्टेज पर खड़े हैं और काफी फोटो क्लिक करवाने के बाद इने याद आया कि भाई पैंट की जिब तो खुली थी तो हो गई ने बेजिती हराब चलो यार इसने अपनी जिद का कच्रा लोगों के सामने तो करवा दिया लेकिन दुलहन का रियाक्शन घर जाकर कुछ ऐसा होगा आपने कई बार दूले की शादी में दूले के चाचा, ताया, फूपा और बहुत से सतरंगी रिष्टेदारों को नाच्टे तो देखा होगा लेकिन इस चादी में रिष्टेदारों से ज्यादा ये घोड़ी मूव दिखा रही थी इस घोड़ी ने दूले की डाल की आंथ हिला डाली अब इस अगली वीडियो को देखने के बाद आपको वो मिसाल याद आएगी जमीन बंजर और उलाद कंजर खुदा की से नुन अदवे अब कुछ खरामी बच्चे इतने खराम खोर होते हैं जिने एक अजीब ही चुल होती है अब ये बच्चा इस गोड़ी की पूछ से ऐसे लटकता है कि गोड़ी के साथ साथ दूले मियंबी जमीन पर तश्रीफ ले आते हैं अब इस अगली वीडियो को देखिए जहां दूला दुलन के स्टेज पर ये चाचा उस कहावत को साबित करेगा हम तो डूबे हैं सेनम तुमें भी साथ ले डूबेंगे अब हैरत की कोई बात नहीं है ये भारत की शादियां है यहां कुछ भी हो सकता है कहीं शुक्ला और सवीत्री की होती है लड़ाई कहीं दुलन ने कर दी दूले पे चड़ाई कहीं दूले ने नहीं मानी हार और जिद में खुलवा बैठा अपने पिछवाडे के दौर वैसे भारत की शादियों में सालियां उद्धम बचाती हैं लेकिन यहां तो दूले मिया ही सस्ता नसा करने के बाद सालिय के साथ ही राम लीला रचाना चाहते हैं माला पहनानी थी वे शाली को पहना दी साली को दोस्तो वैसे तो आजकल जमाना बदल चुका है एक वक्त था जब दूले गोड़ी पर आते थे वहीं आजकल दूले बुलेट पर और दूला बड़ी कन्वेंस यनि हाथी पर सवार होके आता है लेकिन भारत में तो बारात के लिए जेसी बी का इस्तमाल भी होता है मतरब इने कुछ अलग करना है अलग दिखना है इन्हें फरक नहीं बड़ता चाहे इनकी इज़द का फलूदा निकल जाए अब इस अगली वीडियो में कोशलिया जी और शुकला जी एक दूसरे के मुँपर केक मलते हुए नजर आए आपको नहीं लगता कि केक को खाना चाहिए वो कहते हैं कि शादी में अगर आपके दोस्त आपके साथ हूँ तो आपको दुश्मन की जरूरत नहीं यहां यह दूला दूलन बड़ी शान से स्टेट पर बैठे थे लेकिन दूले के इस हरामी दोस्त ने दूले के साथ चेड़ खानी शुरू कर दी पहले तो दूले ने इसे मज़ाख समझा लेकिन जब यह आदमी अपनी हरकतू से बाज नहीं आया तो दूला इसके कान के नीचे बजाने लगा अब इस अगली वीडियो में दूला इतना कन्फ्यूस है दूला ने सिंदूर को बीवी के माथे पे लगाने के बजाए अपने माथे पे लगा लिया अब इस बेचारी दूले के दिल पर क्या गुजरी होगी अब यहाँ दूले का हरामी दोस्त मौका पाते ही दूले को किस करके निकल जाता है अब इस लड़के के जाते ही एक लड़की आती है और दूले को किस करने के बाद इस पपी का बद्रा ले लेती है वैसे तो दुलहन की रुखसती के वक्त गर वाले सब ही रोते हैं लेकिन जरा इस वीडियो को देखिए जहां गर वाले इसे लाते मार के गर से बगा रहे हैं मानो के वो ये कह रहे हूं गंदी लाद नमजा नसवाद कभी कभी इनसान की शादी इनसान के लिए ड्रावना खुआ बन जाती है अब इस दूले को ही देखी जिए जैसे ही इसने दूलहन का खुबसूरत चेहरा देखा रफू चक्कर हो गया अब इस अगली वीडियो में सुरेश भईया सवित्री भाबी के साथ हनी मून पर जा रहा था लेकिन बीच में ये कश्टी कभाब में हड़ी बन गई जब इसने आगे जाने से इंकार कर दिया लो भाईया गई भैस पानी में अब आपको मिलवाते हैं एक सुशील और सुन्दर कन्या से अब ज़रा केमरे को थोड़ा उपर गुमा के देखते हैं हाँ ये है मेरा मुनना मेरा चांद का टुकडा अब उस शादी का क्या मज़ा जहां पर दादी का डांस ना हो तो चलिए आखर में दिखाते हैं आपको दादी का तड़कता भड़कता डांस वेल तो यार ये थी हमारी आज की वीडियो होब कि आपको बहुत जादा मज़ा होगा अगर आपको वीडियो थोड़ी से भी अच्छे लगी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में बाई